हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं बिजनेस स्टडीज़ का, जिसका नाम है ऑर्गेनाइजिंग इम्पोर्टेंस एंड प्रोसेस। देखिए, इस चैप्टर में हम क्या-क्या टॉपिक्स कवर करेंगे। Meaning of organising, definitions of organising, characteristics of organising, importance of organising, organising process. यहाँ तक हम इस चैप्टर को कवर करने वाले हैं। इसके आगे के जो टॉपिक्स हैं, meaning, characteristics, advantages and limitations of formal organisation and informal organisation, और लास्ट टॉपिक है difference between formal and informal organisation. ये लास्ट के तीन जो टॉपिक्स दिए हैं आपकी बुक्स में, अ, अभी तक के लिए ये सिलेबस से कट किए गए हैं। अ, अगर कुछ इस तरह की इन्फॉर्मेशन आती कि इन्हें सिलेबस में वापस ऐड कर लिया गया है तब हम इसे कवर करेंगे। अ, अभी हम ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस तक ही इस चैप्टर को कवर करेंगे। तो देखिए, ऑर्गेनाइजिंग क्या है, मैनेजमेंट के, अ, प्रोसेस को पढ़ा था हमने, या फिर मैनेजमेंट के फंक्शंस को, अ, हम बोल सकते हैं मैनेजमेंट के फंक्शंस को हमने पढ़ा था। सबसे पहला फंक्शन था प्लानिंग, जो कि हमने डिस्कस किया लास्ट चैप्टर में, हमने डिस्कस किया प्लानिंग के बारे में। सेकंड फंक्शन था मैनेजमेंट का ऑर्गेनाइजिंग। टोटल फाइव फंक्शंस थे मैनेजमेंट के, planning, organising, staffing, directing and controlling. तो हमने फर्स्ट फंक्शन मैनेजमेंट का कवर किया प्लानिंग। आज हम मैनेजमेंट के सेकंड फंक्शन यानी ऑर्गेनाइजिंग के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो, uh, meaning of organising, after having decided about the first function of management planning, first function of management के बारे में डिसाइड करने के बाद, यानी कि प्लानिंग को ख़त्म करने के बाद, managers are responsible for designing and organisation structure. Managers के ऊपर अब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उन्हें एक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर डिज़ाइन करना है, बनाना है कि जो हमने प्लानिंग की है, एक्चुअली, अ, प्लानिंग में हमने क्या किया था, ऑब्जेक्टिव को डिटरमाइन किया था कि एक्चुअली डेटा जो हमने ऑब्जेक्टिव डिटरमाइन किया है उसे किस तरह से अचीव किया जाए। उसका भी सॉल्यूशन हमें प्लानिंग में मिल गया था कि ऑब्जेक्टिव्स को कैसे अचीव करें, हमें वेरियस एक्टिविटीज़ को करना है, डिफरेंट एक्टिविटीज़ को करना है। तो ये जो हमें डिफरेंट एक्टिविटीज़ को करना है, या फिर ये कहें कि हमें जो काम करना है अपने ऑब्जेक्टिव तक पहुँचने के लिए, वो हम किसके थ्रू कवर करेंगे, ऑर्गेनाइजिंग के थ्रू कवर करेंगे। ये कहा जा सकता है कि जो हम अपने ऑब्जेक्टिव तक जाने के लिए जिस काम को करने जा रहे हैं उस काम को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में क्या कर देंगे, बांट देंगे। यानी कि हम क्या करते हैं, वेरियस जॉब्स को डिफाइन करते हैं कि देखिए अब कंपनी ने अपना ऑब्जेक्टिव बना लिया तो अब वो ऑब्जेक्टिव पूरा कैसे होगा, कंपनी क्या करेगी, अलग-अलग जॉब्स डिटरमाइन करेगी कि ये ये पोस्ट हम हमारी कंपनी में रखेंगे कि एक परचेज मैनेजर होगा, एक सेल्स मैनेजर होगा, एक फाइनेंस मैनेजर होगा, एक प्रोडक्शन मैनेजर होगा। तो इतने तरह के, या फिर ये लगा लीजिए कि हम डिपार्टमेंट बनाएंगे, परचेज डिपार्टमेंट बनाएंगे, फाइनेंस डिपार्टमेंट और इस तरह से अलग-अलग डिपार्टमेंट, ताकि हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है हम उस तक जा सकें। तो we call this function organising. जब हम अपने प्लानिंग को, आ, रियलिटी में परफॉर्म करने जा रहे हैं, या फिर ये कह लें कि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स तक पहुंचने के लिए जब हम अपनी प्लानिंग के स्टेप्स को वाकई अरेंज करते हैं कि इन इन एक्टिविटीज़ को हम एक्चुअली कैसे परफॉर्म करने वाले हैं, तो उसे क्या बोलेंगे, ऑर्गेनाइजिंग बोलेंगे। It includes the process of determining what activities are to be conducted. अब देखिए ऑर्गेनाइजिंग क्या है, एक प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ डिटरमाइनिंग, डिटरमाइन करने का प्रोसेस है। डिटरमाइन मतलब निर्धारित करने का प्रोसेस है कि किन एक्टिविटीज़ को किया जाएगा। How activities are to be grouped, अब किस तरह से उन एक्टिविटीज़ को ग्रुप्ड किया जाएगा, यानी कि जो सिमिलर एक्टिविटीज़ होती हैं उन्हें एक ही ग्रुप में डाल दिया जाता है। And how responsibility and authority are to be delegated, और किस तरह से अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी को डेलीगेट किया जाएगा। And who reports to whom, कौन किसे रिपोर्ट करेगा। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या बताया, फिर से हम पढ़ते हैं कि ऑर्गेनाइजिंग में क्या इंक्लूड किया जाएगा, कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ करनी है, what activities, क्या करना है, किन एक्टिविटीज़ को करना है और कैसे करना है, कैसे उन्हें ग्रुप किया जाएगा। ग्रुप मतलब कि अब देखिए ग्रुपिंग किसे बोलते हैं कि हमारे पास अलग-अलग एक्टिविटीज़ हैं, उनमें से हमने सेम नेचर की एक्टिविटीज़ को अलग करके एक ग्रुप में डाल दिया और उसे एक, अ, उसका एक अलग डिपार्टमेंट बना दिया, तो इसे बोलते हैं ग्रुपिंग करना। अलग-अलग एक्टिविटीज़ का हमने ग्रुपिंग कर दिया, यानी कि सेम नेचर की एक्टिविटीज़ को हमने एक ग्रुप में डाल दिया, अ, या फिर उनके लिए एक अलग डिपार्टमेंट बना दिया। फिर हमने अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बनाने के बाद, ग्रुपिंग करने के बाद क्या करना है कि हर एक डिपार्टमेंट में काम करने वाले पर्सन की क्या अथॉरिटी होगी, अथॉरिटी मतलब क्या अधिकार होगा और क्या उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, यानी कि क्या उसकी जिम्मेवारी होगी, ये डिसाइड किया जाएगा। और उसके बाद कि कौन सा पर्सन किसे रिपोर्ट करेगा। रिपोर्ट करेगा मतलब कि आपको, अ, जैसे कंपनी में कोई पर्सन काम कर रहा है तो उस पर्सन को ऑर्डर्स किससे लेने हैं और काम जब उसका कंप्लीट हो जाएगा तो इसकी इंफॉर्मेशन किसे देनी है, यानी कि सीधी भाषा में बोल दें कि कौन किस पर्सन का सुपीरियर होगा, ये भी डिसाइड किया जाता है किसमें, ऑर्गेनाइजिंग में। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें सभी एक्टिविटीज़, मतलब क्या एक्टिविटीज़ को करना है और कैसे उन एक्टिविटीज़ का ग्रुपिंग किया जाएगा और, अ, कैसे अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिफाइन किया जाएगा या फिर उन्हें डेलीगेट किया जाएगा। डेलीगेट करना मतलब दिया जाना कि किस तरह से अधिकार दिए जाएंगे या किस तरह से जिम्मेवारियां सौंपी जाएंगी। और हु रिपोर्ट्स टू हुम, कौन किसे रिपोर्ट करेगा, मतलब कि कौन किससे गाइडलाइन लेकर के, अ, काम कंप्लीट होने पर इंफॉर्मेशन वापस दे देगा। तो एक तरह का स्ट्रक्चर मतलब ढांचा, कि जो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर है या ढांचा है वो तैयार कर लिया जाता है। आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाइए या फिर किसी भी कंपनी में अगर जाते हैं तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, अलग-अलग कैबिन्स होते हैं, अलग-अलग जॉब्स होती हैं, उन अलग-अलग जॉब्स में अलग-अलग लोग काम कर रहे हैं। तो वो जो स्ट्रक्चर बनाने का काम है उसे बोला जाता है ऑर्गेनाइजिंग। टूल किट में देखिए क्या बोला, it refers to harmonious adjustment of various parts to achieve common objectives. Objective का, ऑर्गेनाइजिंग का मतलब क्या बताया इन्होंने, वेरियस पार्ट्स यानी कि जो अलग-अलग एक्टिविटीज़ करनी पड़ती हैं हमें एक ऑर्गेनाइजेशन में, उनको इस तरह से एडजस्ट किया जाता है कि वो एक सभी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हुए हमें कॉमन ऑब्जेक्टिव की तरफ चले जाएं। हारमोनियस एडजस्टमेंट कि सिमिलरली उनकी, अ, उनका जो एडजस्टमेंट या फिर सभी एक्टिविटीज़ को इस तरह से एडजस्ट किया जाएगा कि वो कॉमन ऑब्जेक्टिव को क्या कर पाए, अचीव कर पाए। किसका कॉमन ऑब्जेक्टिव? ऑर्गेनाइजेशन का कॉमन ऑब्जेक्टिव। अब देखिए काम तो सबका अलग-अलग है। अगर डिपार्टमेंट्स की बात करें, प्रोडक्शन मैनेजर का काम है कि बस, अ, या फिर कह लें प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का काम है कि सिर्फ प्रोडक्शन करना है, उन्हें ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव से क्या लेना देना। और अगर हम सेल्स मैनेजर की, सेल्स डिपार्टमेंट की बात करें तो उनका काम है सेल्स कर, सेल करना, उन्हें ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव से क्या लेना देना। अगर हर डिपार्टमेंट यही बात सोचकर चले कि हम अपना अपना ऑब्जेक्टिव पूरा कर देंगे, हमें ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को पूरा करने में कोई हेल्प नहीं करनी है, कोऑर्डिनेट नहीं करना है, तो ऐसे में ऑर्गेनाइजिंग का जो हमारा फंक्शन है या मैनेजमेंट का फंक्शन है वो क्या होगा, फेल हो जाएगा। ऑर्गेनाइजिंग सक्सेस कब होगा, जब सभी डिपार्टमेंट्स अपने अपने ऑब्जेक्टिव के साथ ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को भी अचीव करने में काम कर रहे हैं। कॉमन ऑब्जेक्टिव यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव है उसे अचीव करने में भी सब बराबर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे डेफिनेशन ऑफ ऑर्गेनाइजिंग। आपको जो डेफिनेशन सुटेबल लगे आप वह डेफिनेशन अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। Next is characteristics of organising. Organising की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है यानी कि विशेषताएं क्या हैं। पहला बताया है डिवीजन ऑफ वर्क। ऑर्गेनाइजिंग का पहला काम क्या है कि काम को, अ, काम, वर्क का डिवाइडेशन करना, काम को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देना। देखिए ऑर्गेनाइजिंग क्या कर रहा है कि ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए जो एक पूरा काम है उसे अलग-अलग टुकड़ों में बांट दिया, उसका डिवाइडेशन कर दिया, ताकि क्या हो, अ, जो ऑब्जेक्टिव है हमारी ऑर्गेनाइजेशन का उस तक पहुंचा जा सके। Division of work is the basis of an organisation.
ऑर्गेनाइजेशन का बेसिस क्या है कि वर्क का डिवीज़न कर देना। In other words there can be no organisation without division of work. कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जिसमें डिवीज़न ऑफ वर्क नहीं होता हो। Under division of work the entire work of business is divided into many departments. Division of work में क्या होगा कि बिजनेस का पूरा काम, एंटायर वर्क डिवाइड कर दिया जाता है इनटू मैनी डिपार्टमेंट्स, यानी कि वही की ग्रुपिंग करते हैं, यानी कि डिपार्टमेंट्स बनाते हैं। सिमिलर नेचर का जो हमें काम लग रहा है वो उसे हम एक डिपार्टमेंट में डाल देते हैं। तो पूरे काम को हमने अलग-अलग टुकड़ों में बांट दिया और उसके लिए अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बना दिए। The work of every department is further sub divided into sub works. अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन बड़े लेवल पर चल रही है, लार्ज स्केल पर चल रही है, तो हर एक डिपार्टमेंट को फर्दर, अ, बांट दिया जाता है सब वर्क्स में, सब डिपार्टमेंट्स में। अब जैसे कि अगर, अ, एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स बना रहे हैं तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को दो पार्ट्स में बांट दिया जा सकता है। तो ये हम ये कह लेंगे कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के दो सब पार्ट्स हैं, तो वो ऑर्गेनाइजेशन के लेवल के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट is coordination. अब देखिए अलग-अलग डिपार्टमेंट्स तो बना दिए, उन सब डिपार्टमेंट्स में कोऑर्डिनेशन का होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाएँगे। Under organisation different persons are assigned different works. Different persons को एक ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट पर्सन्स को, अलग-अलग लोगों को अलग-अलग काम असाइन कर दिया जाता है, यानी कि दे दिया जाता है। लेकिन जो एम है सभी पर्सन्स का वो क्या है, सेम है, यानी कि एक ही है। क्या कि ऑर्गेनाइजेशन की या एंटरप्राइज के ऑब्जेक्टिव को अटेन करना मींस अचीव करना। Organisation ensures that the work of all the persons depends on each other's work even though it happens to be the different, hence it helps in establishing coordination. अब देखिए ऑर्गेनाइजिंग क्या बोल रहा है कि हर एक पर्सन का काम भले ही अलग-अलग है, लेकिन हर एक पर्सन का काम एक दूसरे पर डिपेंड करता है। जितने भी लोग काम कर रहे हैं सभी का काम एक दूसरे पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है, इसीलिए कोऑर्डिनेशन बनता है। अब जैसे कि, अ, सेल्स मैनेजर को अगर सेल करनी है तो सेल का कॉन्ट्रैक्ट करने से पहले, सेल्समैन की बात कर लेते हैं, चलो सेल्समैन अगर कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहा है किसी पर्सन से तो उसे पहले अपने, अ, सेल्स मैनेजर के थ्रू प्रोडक्शन मैनेजर से कंसल्ट कर लेना चाहिए कि जितने सेल्स का क-, कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है क्या उतना, अ, क्या उतना प्रोडक्ट हमारे पास अवेलेबल है, क्या उतना प्रोडक्शन हमारे पास अवेलेबल है। अगर ये कोऑर्डिनेशन नहीं हो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में और सेल्स डिपार्टमेंट में, तो जो हमारा ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस है वो सक्सेस नहीं हो पाएगा। तो इन्होंने क्या बोला कि हर डिपार्टमेंट या फिर हर पर्सन का जो काम है वो एक दूसरे पर डिपेंड करता है, इस वजह से कोऑर्डिनेशन क्या होता है, ऑटोमेटिकली बन जाता है। या फिर ये भी कह सकते हैं कि सभी डिपार्टमेंट्स या सभी पर्सन एक कॉमन ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए काम कर रहे हैं, तो कोऑर्डिनेशन ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा या फिर कोऑर्डिनेशन बनाना पड़ेगा। Next is plurality of persons. अब देखिए कोई भी एक पर्सन अकेला पूरी ऑर्गेनाइजेशन को संभाल नहीं सकता। Organisation is a group of many persons. Organisation क्या है, मैनी पर्सन्स, बहुत लोगों का ग्रुप है। Who assemble to fulfil a common purpose, जिन्हें लाया गया एक कॉमन पर्पस को फुलफिल करने के लिए। A single individual can not create an organisation. एक सिंगल पर्सन कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को क्रिएट नहीं कर सकता। Common objective. There are various parts of an organization with different functions to perform, but all move in the direction of achieving a general objective. देखिए अब इन्होंने बोला various parts of organization, organization के बहुत सारे पार्ट्स हैं और जिन्हें अलग-अलग फंक्शंस परफॉर्म करने हैं, डिफरेंट अलग-अलग फंक्शंस परफॉर्म करने हैं, बट सभी जो डिपार्टमेंट्स हैं या सभी ये वेरियस अलग-अलग जो पार्ट्स हैं एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं, मतलब एक ही ऑब्जेक्टिव को अचीव करने का काम कर रहे हैं। ऑब्जेक्टिव सबका क्या है, कॉमन है। Next is organisation is a machine of management. Organisation क्या है, मशीन ऑफ मैनेजमेंट। कहने का मतलब ये है कि अगर ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजमेंट प्रॉपरली नहीं हो पाया तो हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या हो जाएगी, फेल, अ, फेल हो सकती है। तो इनके कहने का मतलब ये है कि ऑर्गेनाइजिंग में हम क्या कर रहे हैं, स्ट्रक्चर प्रिपेयर कर रहे हैं ना, कि हम क्या करेंगे, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बनाएंगे, फिर, अ, उन डिपार्टमेंट्स में काम करने वाले लोगों को क्या क्या उनकी अथॉरिटी होगी, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, कौन किसका सुपीरियर होगा। अब हर चीज़ हमने ऑर्गेनाइजिंग में डिसाइड करनी है। तो अगर हमने किसी भी पॉइंट पर गलत डिसीजन ले लिया तो वहाँ पर हमारी ऑर्गेनाइजिंग क्या हो जाएगी, फेल हो जाएगी। देखिए इन्होंने क्या बोला, मैं सेकेंड लाइन से स्टार्ट कर रही हूँ। इट इज़ दैट मशीन, ये वो मशीन है in which no part can afford to be ill fitting और नॉन फंक्शनल, जिसमें कोई भी पार्ट आ, ऐसा नहीं होना चाहिए जिसे आ, गलत जगह पर फिट कर दिया गया है या गलत प्लेस पर फिट कर दिया गया है या फिर गलत फिट कर दिया गया है, और जो कि और ना ही कोई ऐसा पार्ट होना चाहिए जो नॉन फंक्शनल है, मतलब नॉन फंक्शनल जो काम नहीं कर पा रहा है। इन्होंने बोला कि जब हम ऑर्गेनाइजिंग स्ट्रक्चर डिसाइड कर रहे हैं तो कोई भी डिपार्टमेंट ऐसा नहीं होना चाहिए जो मतलब आ, गलत बना दिया गया है, या फिर कोई भी डिपार्टमेंट ऐसा नहीं होना चाहिए जो नॉन फंक्शनल है, जो काम ही नहीं कर रहा है। इससे क्या होगा, हमारी पूरी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो फेलियर की तरफ जा सकती है। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, if the division of work is not done properly, अगर डिवीजन ऑफ वर्क हमने प्रॉपरली नहीं किया और या फिर posts are not created correctly, जो हमने पोस्ट या फिर अलग अलग जॉब्स बनाई हैं अगर वो हमने सही से क्रिएट नहीं की है, the whole system of the management collapses, कि सारा जो सिस्टम है मैनेजमेंट का वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, बिखर जाएगा, हमारी ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस नहीं हो पाएगी। उसके बाद है इम्पोर्टेंस ऑफ ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग के इम्पोर्टेंस हमें बताए हैं। सबसे पहला है बेनिफिट्स ऑफ स्पेशलाइजेशन। अब देखिए, पहला हमने पढ़ा था ऑर्गेनाइजिंग में डिवीजन ऑफ वर्क, कि हम ऑर्गेनाइजिंग में क्या करते हैं, काम का डिवाइडेशन कर देते हैं, वर्क को डिवाइड कर देते हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में। तो अब देखिए, जो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बना दिए गए, उन डिपार्टमेंट्स में जो भी लोग काम कर रहे हैं वो एक ही काम को बार-बार कर रहे हैं। लाइक प्रोडक्शन मैनेजर है, अ, वो क्या कर रहा है, अपने डिपार्टमेंट को संभाल रहा है कि प्रोडक्शन सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, रॉ मटेरियल प्रॉपरली अवेलेबल है कि नहीं है, जितना प्रोडक्शन होना चाहिए उतना प्रोडक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या फिर जितने भी लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं एक्चुअली, तो अब जो पर्सन बार-बार एक काम को कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा, अपने काम में एक्सपर्ट हो जाएगा। अब जैसे सेल्स मैनेजर है, हर बार सेल्स हैंडल करता है कि इतनी सेल्स हर साल होनी चाहिए। सेल्समैन है, वो हर सेल्स करते हैं, सेल्स के कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इतने ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं कि अब वो क्या हो गए हैं, अपने काम में एक्सपर्ट हो गए हैं, स्पेशलाइज हो गए हैं। Under organising all the activities are sub divided into various works. सभी एक्टिविटीज़ को सब डिवाइडेड, फर्दर डिवाइड कर दिया जाता है वेरियस वर्क्स में या फिर जॉब्स में, अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है। For all the sub works, इन सब वर्क्स के लिए competent people are appointed who become experts. Competent people यानी कि ऐसे पर्सन जिनमें पोटेंशियल है या फिर जो काम को कर सकते हैं उन्हें अपॉइंट किया जाता है और बार बार जो कि अपने काम को करते हुए एक्सपर्ट हो चुके हैं। Doing a particular job time and again, किस तरह से एक्सपर्ट हुए हैं वो, क्योंकि वो अपना काम बार बार टाइम एंड अगेन बार बार किए जा रहे हैं, दोहराए जा रहे हैं, तो वो अपने काम को करने में क्या हो चुके हैं, expert. In this way maximum work is accomplished in the minimum span of time. इस तरह से आप देखिए, अब जब एक ही काम को बार बार कोई पर्सन करेगा तो हमारा काम ज़्यादा होगा, जल्दी होगा, मैक्सिमम वर्क, ज़्यादा से ज़्यादा काम कम से कम टाइम पीरियड में कंप्लीट हो जाएगा। And the organisation gets the benefit of specialisation, और ऑर्गेनाइजेशन को स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट मिलेगा। Next is clarity in working relationship. अब देखिए, हमने पढ़ा था ना कि हु रिपोर्ट्स टू होम, किसे आ, किसको रिपोर्ट करना है, काम खत्म होने के बाद आपको किसे इन्फॉर्म करना है कि I have done the work, और जब भी आपको ऑर्डर लेने हैं तो किससे ऑर्डर लेने हैं, किससे गाइडलाइंस लेनी है, किससे इंस्ट्रक्शंस लेनी है, ये सब कुछ ऑर्गेनाइजिंग में बताया जाता है। यानी कि वर्किंग रिलेशनशिप और बिल्कुल क्लियर है कि कौन किसका सुपीरियर है, कौन किसका सबॉर्डिनेट है, एकदम सबको क्लियर है। तो इससे क्या होगा कि कोऑर्डिनेशन बढ़ेगा, क्योंकि जब दो लोग आपस में जिन्हें पता है कि हमें, अ, ये हमारा सुपीरियर है या किसी पर्सन को पता है कि ये मेरा सबॉर्डिनेट है, तो आपस में वो अच्छे से कम्युनिकेट कर पाएँगे, जिससे कोऑर्डिनेशन बढ़ेगा और जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है वो सही से चल पाएगी। Organising clarifies the working relationship among employees. Organising क्या करता है, क्लियर करता है working relationships among employees. Employees में वर्किंग रिलेशनशिप क्लियर कर रहा है कि कौन किसका सुपीरियर है, कौन किसका सबॉर्डिनेट है। It specifies who is to report whom. इससे मतलब पता चलता है कि कौ-, किसको किसे रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करना है मतलब किससे गाइडलाइंस लेनी है और किसको अपना कोई भी इंफॉर्मेशन है बतानी है। देयरफॉर कम्युनिकेशन बिकम्स इफेक्टिव, तो इससे कम्युनिकेशन इफेक्टिव हो जाएगा। अब देखिए, अगर मुझे पता है कि मुझे अगर कोई, अ, प्रॉब्लम आ रही है काम को करते हुए, तो मुझे किससे, किसके पास जाकर उस प्रॉब्लम को सोल्व कराना है, तो अगर मुझे ये पता है तो इजीली मैं ऑर्गेनाइजेशन में जाकर के अपनी जो प्रॉब्लम है उसे इजीली सॉल्व करा सकती हूँ। लेकिन अगर मुझे नहीं पता तो मेरी जो प्रॉब्लम है जिसे मैं फेस कर रही हूँ ड्यूरिंग वर्क, तो मैं उसे सोल्व नहीं करा पाऊँगी, जिससे क्या होगा कि ना तो मैं किसी से कम्युनिकेट कर पाऊँगी और ना ही मेरा काम हो पाएगा। तो कम्युनिकेशन हो जाएगा इजीली, कम्युनिकेशन इफेक्टिव हो जाएगा। और it also helps in fixing accountability. अब देखिए, अगर कोई, अ, पता है किसी सुपीरियर को कि ये पर्सन मेरा सबॉर्डिनेट है, ये मेरे अंडर काम कर रहा है, मैं इसका बॉस हूँ, तो वो उसकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स कर सकता है। अब अकाउंटेबिलिटी क्या होती है, आंसरेबिलिटी भी बोल सकते हैं इसको, हिंदी बोलते हैं जवाबदेही, कि जब बॉस ने अपने सबॉर्डिनेट को काम दिया कि आपको ये काम ख़त्म करना है, तो वो सबॉर्डिनेट जो है बॉस को जवाब देगा टाइम पर कि क्या उसने काम ख़त्म कर दिया, अगर नहीं किया तो क्यों नहीं किया। तो इस तरह से उसे अपना जो जवाब है वो देना पड़ेगा। Next is optimum utilization of resources. अब देखिए ऑर्गेनाइजिंग में क्या है, सभी, अ, जो, अ, हमारे मटेरियल रिसोर्सेज, फिजिकल रिसोर्सेज हैं या फिर जो हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, सबको अपने काम के बारे में पता है कि किस तरह से किन रिसोर्सेज को यूज़ करके क्या काम करना है। तो इससे क्या होगा, हर पर्सन, अ, अपना जो काम है वो सही से करेगा, कोई भी रिसोर्सेज जो है वो वेस्ट नहीं जाएँगे। Under the process of organizing, the entire work is divided into various small activities. Organizing के प्रोसेस में पूरा सभी एक्टिविटीज़ को स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। There is a different employees of performing every job. अब बहुत सारे लोग हैं हर काम को करने के लिए। By doing so There is no possibility of any activity being left or any possibility of unnecessary duplicating any job. अब देखो इन्होंने बोला कि जब सभी पर्सन को पता है कि मुझे क्या काम करना है और हर एक काम को करने के लिए अलग-अलग लोग हैं, तो कोई भी ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं होगी जिससे कोई काम छूट जाए। ना तो कोई काम छूटेगा और ना ही कोई काम दोहराया जाएगा, मतलब दोबारा दोबारा। अननेसेसरी डुप्लीकेटिंग एनी जॉब का मतलब कि ना ही कोई काम अननेसेसरी दोबारा होएगा। तो इससे क्या होगा कि सभी रिसोर्सेज जो हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज अवेलेबल है उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा। ऑप्टिमम मतलब प्रॉपर, प्रॉपर यूज़ होगा, यूटिलाइजेशन मतलब use. Next is adaptation to change. अब देखिए अगर कोई भी चेंजेस हमें आ, लेने पड़े या फिर चेंजेस करने पड़े ऑर्गेनाइजिंग में, ऑर्गेनाइजेशन में, तो ईजिली उन चेंजेस को किया जा सकता है। कैसे? Organising process makes the organisation capable of adopting any change connected with the post of the employees. अगर कोई चेंजेस करने पड़े किससे रिलेटेड, एम्प्लॉयज़ की पोस्ट से रिलेटेड, तो इजीली किए जा सकते हैं। कैसे? देखिए हर किसी पर्सन को पता है कि कौन मेरा बॉस है, यानी कि कौन मेरा सुपीरियर है। तो जितने भी सबॉर्डिनेट्स हैं वो अपने बॉस को जानते हैं और तो और अपने बॉस के काम को भी जानते हैं कि मेरे बॉस को ये काम करना होता है, इस तरह से करना होता है। तो इन केस अगर कोई पर्सन ऑर्गेनाइजेशन को छोड़कर चला जाता है, जैसे कि मैं किसी कंपनी में काम कर रही हूँ और मेरा जो सुपीरियर है या फिर जो मेरा बॉस है वो ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ कर के जा रहा है, कंपनी को छोड़ कर के जा रहा है, तो इजीली चेंजेस कर दिए जाएँगे, यानी कि मुझे उस जो मेरा बॉस था उसकी पोस्ट पर डाल दिया जाएगा या मुझे उसका काम दे दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं उसके काम से फेमिलियर हूँ, इजीली चेंजेस हम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी मुझे भी काम करने में और ऑर्गेनाइजेशन को या कंपनी को भी पोस्ट, वैकेंट पोस्ट को, खाली पोस्ट को फिल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। This becomes possible only because of the fact that there is a clear scalar chain of authority for the managers right from the top to the lower level. अब देखिए एक स्केलर चेन चल रही है, हर किसी पर्सन को पता है कि मैं इसका सुपीरियर हूँ और ये मेरा सबॉर्डिनेट है, इस तरह से जैसे हमने स्केलर चेन में पढ़ा था ना कि सीक्वेंस में चलता चला जाता है। तो whenever a managerial post falls vacant, जब भी कोई मैनेजरियल पोस्ट खाली होती है, वैकेंट मतलब खाली होती है, it is immediately filled by filled up by the promotion. तो इसे इमीडिएटली यानी कि तुरंत फिल कर दिया जाता है प्रमोशन की हेल्प से। Since every subordinate is well aware of working of his boss, there is no difficulty for his taking up the new post. क्योंकि देखिए हर पर्सन को, हर सबॉर्डिनेट को पता है कि मेरे बॉस को क्या काम करना होता है, तो वो जो पर्सन है जिसे अपने बॉस की जॉब मिल गई है वो इजीली उस जॉब को परफॉर्म कर पाएगा या काम को कर पाएगा।
Next is effective administration. अब जो हमारे बिजनेस का, ऑर्गेनाइजेशन का एडमिनिस्ट्रेशन होगा वो इफेक्टिव होगा। It has generally been observed that there is always a condition of doubt about authority of the managers among themselves. Generally ये देखा जाता है ऑर्गेनाइजेशन में कि मैनेजर्स को उनकी अथॉरिटी का नहीं पता होता कि उनके पास कितनी अथॉरिटी है। The process of organizing makes a clear mention of each and every activity of every manager and also of their extent of authority. अब अगर हम ऑर्गेनाइजिंग की प्रोसेस को कर रहे हैं तो सभी मैनेजर्स को पता होगा कि उन्हें क्या करना है और कितनी उस काम को करने की उन्हें अथॉरिटी मिली है, यानी कि अधिकार मिला है। It is also made clear as to whom shall a manager order for a particular job. ये भी सभी को पता है कि किसी पर्टिकुलर जॉब के लिए कौन किसे ऑर्डर देगा। Everybody also known, also knows to whom they are accountable. सबको पता है कि कौन किसके लिए अकाउंटेबल है या को, किसको किसे जवाब देना होता है। In this way the confusion about authority is put to end. इस तरह से अथॉरिटी से रिलेटेड जो भी कंफ्यूजन है, जो हमारे अधिकारों से रिलेटेड कंफ्यूजन है, वो एकदम खत्म हो जाएगी। Consequently effective administration becomes possible. इससे क्या होगा, जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसका एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से पॉसिबल हो सकता है। एडमिनिस्ट्रेशन बार बार आता है ये वर्ड। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब कि जो ऑर्गेनाइजेशन को चलाने का ढंग है वो क्या हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा। Next is development of personnel. Personnel बोलते हैं जो हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज, यानी कि जो लोग काम कर रहे हैं उन्हें पर्सोनल बोलते हैं। आप इन्हें पर्सनल नहीं बोलेंगे, इसे पर्सोनल बोला जाता है। तो पर्सोनल यानी कि जो हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज काम कर रहे हैं उनकी भी क्या हो जाएगी, डेवलपमेंट हो जाएगी। कैसे डेवलपमेंट हो जाएगी, देखिए अभी जो सुपीरियर है वो अपने सबॉर्डिनेट को काम देता है, अथॉरिटी देता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है। लाइक मुझे जो मेरा बॉस है वो काम करने की अथॉरिटी देता है, यानी कि पावर भी देता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी देता है। अब देखिए मैनेजर का काम भी कहीं ना कहीं मुझे मिल रहा है करने, तो मेरी डेवलपमेंट हो पाएगी कि नहीं। ईजिली मुझे जब मैं मैनेजर का काम करने में एबल हूँ तो मेरी यानी कि एम्प्लॉय की क्या हो जाएगी, डेवलपमेंट हो जाएगी। The process of organizing allows the employees the freedom to take decision which helps them to grow. Uh, sorry, sorry. Last point है, uh, sixth point है development of personnel. Under the process of organizing, delegation of authority is practiced. Uh, authority को डेलीगेट किया जाता है, डेलीगेट मतलब दिया जाता है। This is done not because of limited capacity of the any individual but also to discover new techniques of work. अब देखिए ऐसा क्यों किया जाता है, ताकि जो इंडिविजुअल्स हैं उनकी कैपेसिटी को बढ़ाया जा सके, प्लस उन्हें ताकि वो नई टेक्निक्स को डिस्कवर कर सकें। It provides opportunities of taking decision to the subordinates. इससे सबॉर्डिनेट्स को डिसीजन लेने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। By taking advantages of this situation then they try to find out the latest technique and implement them. इससे क्या होगा कि जो एम्प्लॉयज़ हैं वो जो लेटेस्ट टेक्निक्स हैं, अब देखिए मुझे अथॉरिटी मिली है कि मुझे ये काम ख़त्म करना है किसी भी टेक्निक को यूज़ करके, तो मैं एक ऐसी टेक्निक को फाइंड आउट करने की कोशिश करूँगी और यूज़ करने की कोशिश करूँगी जिससे मेरा काम जल्दी हो जाए और बहुत ही अच्छा हो जाए। इससे क्या होगा, जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं उनकी डेवलपमेंट होगी, ग्रोथ होगी। Next is expansion and growth. Expansion देखिए अब एम्प्लॉयज़ जो है उनकी ग्रोथ हो रही है, उनकी एक्सपेंशन हो रही है, हर एक एम्प्लॉय अपना बेस्ट वर्क कर रहा है नई टेक्निक्स को लेकर के, यूज़ करके या फिर अच्छे से डिसीज़न लेकर के। तो जब इस तरह से काम होगा तो जो भी हमारे एम्प्लॉयज़ हैं वो किसी भी चैलेंज को ईजिली फेस कर पाएंगे। तो इससे जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी क्या होगी, डेवलपमेंट होगी या फिर इजीली ग्रोथ हो पाएगी। This helps in increasing the earning capacity of the enterprise which in terms helps its development. इससे क्या होगा, जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी अर्निंग कैपेसिटी बढ़ेगी, क्योंकि हर एक एम्प्लॉय क्या है, आ, अच्छे से काम कर पाता है या फिर एफिशिएंट है, तो इससे हमारी ऑर्गेनाइजेशन भी एफिशिएंट हो पाएगी और ईजिली ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ पॉसिबल हो पाएगी। और कंक्लूजन दिया है ऑर्गेनाइजिंग के बारे में, आप इसे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा प्रोसेस और ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस, इसे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। तब तक के लिए आप जो अभी टॉपिक्स कवर किए हैं हमने, इनको अच्छे से कवर करना, बने रहिए हमारे चैनल के साथ, स्टडी करते रहिए। Thank you.